शाहरुक खान की जवान बॉक्स आफिस पर धमाल मचा रही है। फिल्म ने धुआधार कमाई करते हुए 500 करोड के आंकडे को पार कर लिया है। दर्शकों के साथ यह फिल्म इंडस्ट्री के दिगजों को भी खूब पसंदा रही है। इस फिल्म के बाद शाहरुक टाइगर तीन में कैमियो करते नजर आएंगे। फिल्म में सल्मान खान लीड रोल में हैं। ऐसे में आज हम आपको दोनों से जुड़ा किस्सा बताने जा रहे हैं। बात फिल्म करन अरजुन के समय की जब दोनों सितारे एक साथ फिल्म में काम कर रहे थे। इसके निर्देशन की क एक राकेश रोशन कापने लगे थे हाला कि बाद में सब की जान में जान आई जब ये पता चला कि उनके साथ प्रैक किया गया है दरसल शूटिंग के दौरान सेट पर एक दिन पार्टी चल रही थी वहां काफी लोग मौजूद थे ऐसे में सलमान के मन में सभी के साथ प्रै लाया उन्होंने शाहरुक को इस प्लान में शामिल किया और कहा कि मैं जब मैं डांस करने के लिए कहूंगा तो आप मना करना फिर हमारे बीच लड़ाई होगी और मैं आपको बोली मार दूंगा इसके बाद एक्शन डायरेक्टर के पास से ब्लैंक गन मंगाई गई और प् डायरेक्टर राकेश रोशन भी काफी परिशान हो गए कई लोगों को लगा कि वो इस मामले में फंस जाएंगे इसलिए वे वहां से निकलने की बात कहने लगे मामला तब ज्यादा पेचीदा हो गया जब सल्मान ने कहा कि वो सभी को बोली मार देंगे ये सुनकर सभी लोग कापने लगे हालां कि कुछ ही देर बाद जब सबको पता चला कि एह प्रैक था तो सभी की हसी छूट पड़ी